एक अजूबा प्रोडक्ट है, इसको हम अजूबा कहते हैं, एक नई क्रांति कहते हैं, इसको हम एक परिवर्तन का नाम देते हैं, एक मुहिम का नाम देते हैं, क्योंकि ये प्रोडक्ट है ही ऐसा। ये प्रोडक्ट एकदम यूनिक है, मार्केट में आपको ऐसा प्रोडक्ट नहीं मिलेगा, केवल आरसीएम के पास आपको देखने को मिलेगा। गुड डॉट कंपनी द्वारा निर्मित है और मार्केटिंग करती है इसका आरसीएम। आज हम प्रोडक्ट की ट्रेनिंग देने वाले हैं और प्रोडक्ट की ट्रेनिंग इस तरीके से लेंगे, यदि आप इस प्रोडक्ट के फायदे जानना चाहते हो तो आपको इसी वीडियो में मिलने वाले हैं, यदि आप इस प्रोडक्ट की ट्रेनिंग लेना चाहते हो तो भी आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं, यदि आप चाहते हो कि ये प्रोडक्ट हम कस्टमर को कैसे सेल करें उसके लिए ट्रेनिंग दो तो हम बताने वाले हैं। आज हम बताने वाले हैं gooddot vegetarian bytz जो प्रोडक्ट है उसको अपनाने के दस कारण कौन से हैं। ये दस कारण आपने जब पता कर लिए तो मान लो आपने जंग जीत ली है ना। तो इन दस कारणों में हम इसके फायदे भी जान लेंगे, इसकी विशेषताएं भी जान लेंगे और इसके बारे में बहुत कुछ जानने वाले हैं, ठीक है। तो इन दस कारणों का आप अच्छे से लिख लीजिए, अपने नोट डायरी पेन पर लिख लीजिए और साथ में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलो दोस्तों, पहला है सेव एनिमल। पहला कारण क्या है? Save animal. देखो मैंने भी क्या कहा आपको स्टार्टिंग में कि ये प्रोडक्ट जो है ये एक मुहिम है, एक परिवर्तन, एक चेंज है। जो हमारी प्रकृति है उससे खिलवाड़ होता जा रहा है। किस तरीके से खिलवाड़ हो रहा है आपको पता है? देखो कई लोग नॉनवेज खाते हैं, नॉनवेज खाते हैं, है ना, आप में से भी हो सकता है कई लोग खाते होंगे, है ना, मीट मांस बकरी वगैरह। नॉनवेज क्यों खाया जाता है? यदि मैं आपसे पूछूं तो आपके शायद दो ही आंसर होंगे। पहला स्वाद के लिए, देखो स्वाद अच्छा आता है लोग कहते हैं, देखो मेरे को तो अच्छा नहीं लगता लेकिन लोग कहते हैं अच्छा आता है, आता होगा। दूसरा प्रोटीन के लिए, ठीक है, दो ही तरीके हैं, स्वाद के लिए, प्रोटीन के लिए। तो दोस्तों यदि मैं आपको बता दूं कि एक ऐसा प्रोडक्ट है जो स्वाद मीट जैसा दे रहा है, नॉनवेज जैसा दे रहा है, है ना, और दूसरा प्रोटीन, यदि आपको प्रोटीन चाहिए तो ये प्रोडक्ट आपको और ज़्यादा अच्छा प्रोटीन दे रहा है, असली नॉनवेज से भी अच्छा प्रोटीन दे रहा है। तो आप क्या इस प्रोडक्ट को लेना पसंद करोगे? जी हाँ, बिल्कुल करेंगे। लेकिन कई लोग कहते हैं हम नॉनवेज को छोड़ें क्यों, जब हमको यही चीज़ इस प्रोडक्ट से भी मिल रही है और वही चीज़ हमको नॉनवेज से मिल रही है। तो दोस्तों सीधी सी बात है, हम एक स्वाद के लिए और अपने प्रोटीन के लिए एक निर्दोष जानवर की हत्या कर रहे हैं। निर्दोष निर्मम हत्या हो रही है यहाँ पर। आप खुद सोचो ना, हम खाएंगे नहीं तो कटेंगे नहीं। इनको काटा जा रहा है, इनको मारा जा रहा है। कई वीडियोस ऐसे हैं जिनको देख के दिल दहल जाता है यार। बूचड़ खाने में आप जब देखते हो अपने जानवरों को, सजीव है वो, सजीव सजीव को मारा जाता है बिना किसी कारण के, ठीक है। तो और कोई हमको कारण चाहिए कि प्रोडक्ट लेने का? इस प्रोडक्ट में हमको क्या क्या मिल रहा है? नॉनवेज जैसा स्वाद मिल रहा है, वो भी एक वेज प्रोडक्ट में मिल रहा है दोस्तों, जिसमें किसी जानवर को हानि नहीं हो रही है। सबसे बड़ी बात तो ये है ना, स्वाद मिल रहा है वैसा, और प्रोटीन चाहिए तो प्रोटीन भी तो दे रहे हैं हम। प्रोटीन कब मना किया? मैं बता रहा हूँ ना मैं, दूसरा प्रोडक्ट, दूसरा पॉइंट अपन यही हाई प्रोटीन इससे मिलता है, है ना। तो किसी स्वाद के लिए एक जानवर को मारना कहीं हद तक सही नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो कई बार एक, एक कहानी याद आती है, मैंने कल ही फेसबुक पे पढ़ी थी कि एक राजा था, है ना, चाणक्य का दरबार था ना, उसमें जब चाणक्य जी होते थे तब की बात है, है ना। जो राजा था ना, उसने पूछा कि सबसे सस्ता क्या पड़ता है?
एक जानवर का मांस या फिर दाल चावल, क्योंकि दाल चावल उस समय उग नहीं रहे थे, उस समय खेती बहुत कम हो रही थी, बारिश वारिश नहीं आ रही थी, इसलिए। तो सारे सेनापतियों ने क्या कहा कि जानवर का मांस बहुत सस्ता पड़ेगा, क्योंकि जानवर को तो हम यूँ ही शिकार करके खा सकते हैं ना। तो चाणक्य को गुस्सा आ गया। अगले ही दिन वो सबके घर पे गए, एक एक सेनापति के घर में। सबसे पहले एक सेनापति के घर में गया, है ना, दरवाजा खटखटाया। उसने जब दरवाजा खोला तब उसको बोला कि रात को राजा को ऐसा हार्ट अटैक आ गया, ऐसा कुछ हो गया जिससे वैद्य जी जो कह रहे हैं वो कह रहे हैं कि मुझे किसी मनुष्य का दो किलो मांस चाहिए, क्या आप दे दोगे मुझे दो किलो मांस अपना? तो सेनापति घबरा गया, नहीं नहीं सर मैं नहीं दे पाऊंगा, आप चाहे मुझसे एक लाख डॉलर ले लो, है ना। उस समय डॉलर यानी एक लाख अशरफिया वगैरह जो भी होता था। देखो एक कहानी है तो मैं उस तरीके से बता रहा हूँ, ठीक है। तो कहा कि एक लाख अशरफिया आप मुझसे ले लो, जबकि उस चाणक्य ने सेनापति से कहा कि मैं आगे से आपको एक लाख अशरफिया दे रहा हूँ, एक लाख कॉइन्स जो होते थे गोल्ड वाले वो दे रहा हूँ आपको मैं, आप बस मुझे दो किलो मांस दे दो अपना। लेकिन सेनापति ने ना कहा नहीं, किसी और से जाके ले लो, मैं आपको आगे से एक लाख दे देता हूँ, एक लाख अशरफिया दे देता हूँ, ठीक है। चाणक्य ऐसे ऐसे करके हर एक सेनापति के पास में गया, हर कोई उसको एक लाख दे देता, कोई पाँच लाख दे देता, कोई दस लाख दे देता कि भाई मेरे से मत लो, मैं मर जाऊँगा ना, मैं थोड़ी दो लाख सॉरी दो किलो दे पाऊँगा अपने मांस वगैरह, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके करोड़ों अशरफियां चाणक्य के पास आ गई। तो इससे समझ में क्या आती है, इस कहानी से समझ में क्या आया कि आप सोच रहे हो कि मांस सस्ता पड़ता है इसलिए आप शिकार कर देते हो, क्योंकि वो बंदा कुछ बोल नहीं रहा ना यार, जो पशु को आप मार रहे हो वो कुछ बोलता थोड़ी है, आप उससे जाकर के मांस ले लेते हो उसका शिकार करके। लेकिन जहां पर अपनी बात आई वहां पर आप एक लाख दो लाख देने के लिए भी तैयार हो, है ना, कोई कीमत नहीं होती मांस की। तो यहाँ से सीखने को यही मिलता है कि मांस की कोई कीमत नहीं है दोस्तों, इसलिए एक स्वाद के लिए आप इनको हत्या मत करो। दूसरा कारण, प्रोटीन में बहुत हाई होता है, है ना। प्रोटीन के लिए खाते हो ना नॉनवेज को छोड़ दो, क्योंकि ये प्रोटीन के लिए अच्छा होगा। जो लोग जिम करते हैं उनके लिए अच्छा है, क्योंकि इसमें अच्छा प्रोटीन मिल रहा है। जिनको प्रोटीन डाइट चाहिए उनको अच्छे प्रोटीन इससे मिल जाएगा। इसमें आपको 28 ग्राम अप्रोक्स प्रोटीन मिलता है पर 100 ग्राम में, ठीक है। जबकि असली मीट में भी आपको 20 ग्राम प्रोटीन मिलता होगा, वो भी अशुद्ध प्रोटीन। इसमें शुद्ध 28 ग्राम प्रोटीन इसमें मिला हुआ है। इसके अंदर पी प्रोटीन है, इसके अंदर सोया आइसोलेटेड प्रोटीन है, सोया वगैरह का प्रोटीन है, तो हर तरीके का प्रोटीन इससे आपको देखने को मिल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये शुद्ध रूप से वेजिटेरियन रूप से आपको मिल रहा है, ठीक है। तीसरा, हाई न्यूट्रिशन, इसके अंदर न्यूट्रिशन भी हाई है, आप देख सकते हो। इसके अंदर आपको प्रोटीन मिल रहा है, साथ में आपको इसके अंदर डाइटरी फाइबर्स मिल रहे हैं, आपको इसमें कैल्शियम मिल रहा है, सोडियम मिलता है, आयरन मिलता है और पोटेशियम भी मिलता है, और भी कई सारी चीज़ें मिलती है क्योंकि इसके अंदर इंग्रेडिएंट ऐसे हैं। देखो देखो आप चौथा कारण जानते हैं, हाइजीन। सबसे बड़ी बात है हाइजीन। देखो इस प्रोडक्ट को बनाने में हाइजीन का विशेष ध्यान रखा जाता है। चौबीसों घंटे मास्क पहना जाता है, क्योंकि फूड प्रोडक्ट की जब मैन्युफैक्चरिंग होती है तो वहाँ पर अच्छे से हाइजीन रखनी बहुत ज़रूरी होती है। वहीं कहीं पर नॉनवेज बनता हो, आपको पता है नॉनवेज बनता है, वहाँ पर आपने कभी देखे फोटोज़ वगैरह वहाँ के? आप जा कर के देखना, आपकी इच्छा नहीं होगी खरीदने की। ये मक्खियाँ भिनभिनाती है, मच्छर होते हैं, उसको जानवरों को उसी वहीं पर ही काटा जाता है, वहीं पर ही आपको ब्लड देखने को मिलेगा, गंदगी, कीचड़, कादा वहीं मिलेगा, ऐसी बस्ती हो जाती है वो, है ना। वहाँ से कुछ खाने का क्या खरीदने का मन नहीं करता है, है ना। वहाँ से तो मैं कुछ पहनने के लिए नहीं लूँ तो खाने की तो अलग बात हो गई। और हाइजीन अच्छी नहीं रहेगी तो हमको बीमारियाँ भी आएगी। आजकल तो छोटे जानवरों को इंजेक्शन देके बड़ा किया जाता है, फिर उसको काटा जाता है। सोचो दोस्तों, ये क्यों किया जाता है? ताकि जल्दी जल्दी उनकी सेल्स हो जाए। आज जानवरों में कोई बीमारियाँ होगी तो वो हमको आ जाएगी, हम खाएंगे तो, है ना। देखा था ना चमगादड़ से फैला था कोरोना, कैसी हालत हो गई पूरी दुनिया की। तो ध्यान रखना पड़ेगा हमको ही। तो ये प्रोडक्ट बनने में एकदम हाइजीन रहती है, इसलिए ये बहुत अच्छा कारण है इस प्रोडक्ट को खरीदने का। आज मैं कारण बता रहा हूँ आपको। पांचवा, ये सबसे बढ़िया कारण है, रिच इंग्रेडिएंट्स। आपको लगता है कि केवल सोयाबीन से बना होगा, सोया से बना होगा, या ऐसा नहीं है। इसमें कई सारे इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं जिससे हमको अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है, अच्छा पोषण मिलता है, सबसे बड़ी बात है अच्छे बेनिफिट्स मिलते हैं। चलो जानते हैं। इसके अंदर सोया प्रोटीन आइसोलेटेड है जो हमको अच्छी एनर्जी देता है और मसल्स हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा था, मांसपेशियों के लिए, है ना। प्रोटीन का काफ़ी अच्छा सोर्स है सोया प्रोटीन, आइसोलेटेड है, वो भी शुद्ध रूप का प्रोटीन आपको देखने को इसमें मिल रहा है। दूसरा, इसके अंदर शिया सीड्स है। शिया सीड्स हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, साथ में हमारे डाइजेशन के लिए अच्छे होते हैं। आप मीट मांस खाते हो उससे कोई फ़ायदा नहीं होता है, आप बस उसको स्वाद के लिए खा रहे हो, बस प्रोटीन मिल जाता है उससे। लेकिन यहाँ पर आपको कई सारे इंग्रेडिएंट्स देखने को मिल रहे हैं जो मीट में नहीं होते, है ना। तीसरा, पी प्रोटीन है। इसके अंदर प्रोटीन का एक और सोर्स है जो हार्ट को भी हेल्दी रखता है, साथ में प्रोटीन का भी बहुत अच्छा सोर्स है पी प्रोटीन, इम्यूनिटी को भी बहुत अच्छा रखता है। इसके बाद में इसके अंदर फ्लैक्सीड है, अलसी के बीज है, है ना। ये ओमेगा का काफ़ी अच्छे सोर्स होते हैं, है ना। और ओमेगा का फ़ायदा तो आप जानते ही हैं, हमारे जोड़ों के लिए, बालों के लिए, मस्तिष्क के लिए, साथ में हमारी स्किन के लिए, सबके लिए ओमेगा बहुत अच्छा होता है। तो ओमेगा का बहुत अच्छा सोर्स है फ्लैक्सीड, और आपको इसमें gooddot vegetarian bytz में मिल रहा है। इसके बाद में किनोआ सीड्स, किनोआ सीड्स को आप जानते हो, सुपर फूड कहते हैं इसको, बहुत अच्छा अनाज होता है किनोआ, है ना। किनोआ तो बहुत अच्छा होता है, फाइबर और कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स है, हमारे डाइजेशन को अच्छा रखता है, श्वसन प्रक्रिया में अच्छा होता है, डाइजेशन को तो बहुत बढ़िया रखता है ये, है ना। आप सर्च करके देखना किनोआ, बहुत सारे फायदे होते हैं इसके। इसलिए तो हमारे आरसीएम में एक अलग से प्रोडक्ट है किनोआ का, आपको देखा होगा स्वेच्छा का किनोआ है ना, उससे कई सारे डिशेज भी बन सकती है। तो हेल्दी रहने के लिए किनोआ बहुत अच्छा होता है जो इसके अंदर डाला गया है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है इसमें राइस ब्रान ऑयल से ये निर्मित है ना, जो ऑयल का यूज़ किया गया है राइस ब्रान ऑयल है, ठीक है। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ, कई जो प्रोडक्ट होते हैं पाम ऑयल से बनते हैं क्योंकि वो सस्ता पड़ता है, लेकिन यहाँ पर राइस ब्रान ऑयल डाला हुआ है। राइस ब्रान ऑयल के फायदे तो आपको क्या ही बताऊँ, आप मुझसे अच्छे जानते होंगे राइस ब्रान ऑयल के बारे में, तो क्योंकि आपने उसको यूज़ किया हुआ है ना। जो भी आरसीएम का बंदा होगा उसने इस तेल को यूज़ करके देखा है कि कैसा तेल है। चलिए आगे चलें।
छठा कारण, नो डेयरी प्रोडक्ट्स, इसके अंदर दूध से बना कोई भी उत्पाद नहीं डाला गया है, है ना, तो हमारे लिए बहुत अच्छा है। सातवां, इसके अंदर डाइटरी फाइबर्स डाले गए हैं, है ना, करीबन चार पाँच ग्राम, जो मैंने आपको पहले बताया होगा, इसका फोटो उसमें डाइटरी फाइबर्स का भी लिखा होगा, ये रहा। इसके अंदर चार पॉइंट पचपन ग्राम पर हंड्रेड ग्राम डाइटरी फाइबर्स डाले गए, जो हमारे पाचन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये एक और अच्छा कारण है इसको खाने के लिए। सातवां डाइटरी फाइबर्स हुआ। आठवां सेफ फ्यूल। देखो ये ना जल्दी बन जाता है क्योंकि ये बना बनाया आधा, तो इसमें बस पीसेस ही तो है, इसको क्या करना है, हमको बस ग्रेवी बनानी है और ग्रेवी के साथ इसको पाँच मिनट पकाना है, ख़त्म बात, है ना। तो ये बहुत इजी बन जाता है, इसलिए फ्यूल को आप सेव कर सकते हैं। वही आप मीट मांस मच्छी जो खाते हैं उसको तो पकने में बहुत टाइम लगता है, पहले उबालो फिर बनाओ वगैरह, बहुत टाइम लग जाता है। ये लगभग तो बनाया बनाया, रेडी टू कुक लिखा है ना यहाँ पर, रेडी टू कुक है ये, बस बनाना ही तो है अपने को। नाइन्थ कारण है इजी टू कुक। देखो कई लोग प्रोडक्ट को क्यों नहीं लेते हैं, कई लोग इसको यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि लोग सोचते हैं कि इसको बनाने में बहुत ज़्यादा समय लगेगा, माथा फोड़ी होगा, माथा पची होगा, है ना। लेकिन इसको बनाना बहुत ही आसान है, इसके पीछे इसकी रेसिपी लिखी हुई है, आप पढ़ लीजिएगा, बहुत अच्छे से है, है ना। इसको बनाना बहुत ईजी है, तो आप इसको अच्छे से बना सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं है। जो लोग ये जो बच्चे लोग लेते हैं हॉस्टल वगैरह में रहते हैं स्टूडेंट्स वगैरह, उनको बनाना हो तो वो भी आसानी से बना सकते हैं। कोई होटल रेस्टोरेंट वाला वीडियो देख रहा है तो उसको बता देता हूँ, इसको बनाना बहुत ईजी है, तो आप अपने रेस्टोरेंट में भी इसको एज अ डिश रख सकते हो, है ना। एकदम यूनिक डिश आप इसको रखोगे तो आपके कस्टमर्स भी ज़्यादा आएंगे। टेंथ, नो कोलेस्ट्रॉल, इससे कोलेस्ट्रॉल नहीं बनता है, ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो ये दस कारण थे इसको अपनाने के लिए, ठीक है। और कारण की जरूरत हो तो मुझे बता दो। जो मैंने आपको पहला कारण बताया था ना, इससे एनिमल सेव होते हैं, सबसे बड़ा तो कारण वही है यार, वही कारण बहुत है इस प्रोडक्ट को खरीदने के लिए, बाकी कारण तो ऐसा ही है, ठीक है। फिर भी हमारा बताना फर्ज बनता है, दस कारण बताए मैंने आपको। देखो एक और प्रोडक्ट है करी किट का, है ना, Gooddot का निकाला हुआ, ये इसी तरीके का एक प्रोडक्ट है। इसके अंदर हमको दो तीन चीज़ें और देखने को मिल जाती है। देखो एक तो Gooddot स्ट्रिप्स मिल जाती है, स्ट्रिप्स यानी ये जो बाइट्स बताया था मैंने, वैसे आपको चीज़ें इसके अंदर मिल जाएगी। साथ में इसके अंदर ग्रेवी मिक्स आपको मिल जाएगी। इससे क्या होगा, आपको बस ग्रेवी का मसाला तैयार होगा, बस आपको ग्रेवी उसकी पानी डाल करके बनानी होगी, ठीक है, तो और ईजी बन जाएगा, ठीक है। और इसके अंदर स्पाइसेस भी मिल जाएंगे। तो सीधी सी बात है, आपको मसाले ग्रेवी वगैरह सब कुछ मिल जा रहा है, आपको करना क्या है, बस बनाना ही तो है, पानी वानी डाल के पाँच मिनट में तैयार हो जाएगा। देखो यहाँ लिखा होगा बनाने का कुछ, cook in just twenty minutes, बीस मिनट में ऐसी रेस्टोरेंट जैसी डिश तैयार हो जाएगी, आप खुद हाथ चाटते रह जाओगे, है ना। तो बहुत बढ़िया है, करी किट को बनाइए, बढ़िया खाइए इसको। इसके अंदर भी अच्छा खासा न्यूट्रिशन आपको मिल जाएगा। लगभग सेम ही प्रोडक्ट है, बस इसके अंदर मसाले वगैरह डाले गए हैं, तो आपके लिए और ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये दो चैनल है, Gooddot का और Rcm Shining Stars, दोनों को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि Gooddot के चैनल पे आपको ये जो चीज़ें बताई मैंने आपको, प्रोडक्ट्स बताए, इसको कैसे तैयार करना है, कैसे बनाना है, उसकी कई सारी रेसिपीज देखने को मिल जाएगी और कई सारे प्रोडक्ट देखने को मिल जाएंगे। उसी प्रकार Rcm Shining Stars पर आपको इसी तरीके के अलग जो और प्रोडक्ट्स हैं उसके बारे में जानने को मिल जाएगा, उसके बेनिफिट्स वगैरह सब जानने को मिल जाएंगे। तो आप उस इसको भी सब्सक्राइब करके रखिए।
और सबसे बड़ी बात है कि सब्सक्राइब करने के बाद में ये जो वीडियो है इसको जरूर शेयर कीजिए, लोगों को बताइए, क्योंकि इस तरीके का वीडियो एक और मैंने आपको दिया था हेल्थ गार्ड ऑयल अपनाने के दस कारण, इसको आपने बहुत प्यार दिया, इससे मैंने gooddot vegetarian bytz के भी दस कारण आपको बताए हैं। ये दस कारण आपको कस्टमर को बताने में काफ़ी ईजीनेस हो जाती है ना, जब आप कस्टमर्स को बताते हो तब ये बहुत ईजी हो जाता है। ठीक है, मिलते हैं अगले ट्रेनिंग सेशन में अगले प्रोडक्ट को लेकर के। आज का वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में बताइएगा। मिलते हैं, धन्यवाद बहुत बहुत आपका।